नमस्कार किसान भाइयों, Desi Poultry Farming में आप सभी का स्वागत है। Desi Poultry Farming की प्रॉफिटेबल शुरुआत होती है Brooding से। तो आज हम Brooding कंसेप्ट के बारे में विस्तार से जानेंगे। देसी murgi पालन अगर फ़ायदेमंद करना है तो हमें एक दिन के चूज़े लेकर आते हैं तो वहीं से हमारे फ़ायदेमंद देसी murgi पालन की शुरुआत होती है। और पहला काम हमें करना होता है वह Brooding का। एक दिन से लेके पहले बीस दिनों में Brooding अगर अच्छी होती है तो हमें इसके रिज़ल्ट जो है Poultry की ग्रोथ में दिखते हैं और इसी का इफ़ेक्ट मार्केटिंग के ऊपर भी दिखता है। तो Brooding करते समय हमें यह ध्यान रखना है कि हमारी बैच जब आने वाली है, हमारे पास डे ओल्ड चिक्स आने वाले हैं, तो उसके पहले हमने पूरी तैयारी कर रखी है क्या, तो ही हम एक दिन से लेके पहले बीस दिन तक जो है अच्छी Brooding कर सकते हैं। तो तैयारी क्या करनी है, सबसे पहले जो तैयारी रहती है वह एक दिन के चूज़ों को जो हमें temperature देना है, वह temperature के लिए हमने brooder लगाया है, इलेक्ट्रिक बल्ब लगाया है, इसकी व्यवस्था हमने कर रखी है क्या, यह हमें देखना ज़रूरी है। तो अगर हम अच्छा murgi पालन कर रहे हैं, बड़े पैमाने पे murgi पालन कर रहे हैं, तो हमारे पास brooder होना ही होना है। आपके पास अगर brooder नहीं है तो आप brooder घर पे भी बना सकते हैं, इलेक्ट्रिक बल्ब लेके उसका brooder आप इजीली बना सकते हैं। तो first day पे आप सभी को पता होना चाहिए कि एक दिन के चूज़ों को 35 degree Celsius temperature लगता है और हर दो दिन के बाद हमें यह जो है दो दो degree Celsius कम करना है। दो से तीन दिन हो गए कि हमको, जैसे कि पहले दिन पे हमने 35 degree Celsius रखा है तो उसके बाद दो तीन दिन के बाद हमें दो degree Celsius यानी 35 का 33 हो जाएगा। तो यह हमें Brooding के बारे में ध्यान रखना ज़रूरी है। अगर यह temperature हम प्रॉपर नहीं दे पाते हैं Brooding में तो वहीं पे चूज़े जो है हमारी उसकी ग्रोथ अच्छी नहीं होती है, बहुत बार बीमारी आने के भी चांसेस रहते हैं, क्योंकि temperature मेंटेन नहीं हुआ, ठंड बढ़ गई या temperature बढ़ गया तो उसमें बिल्कुल ग्रोथ भी प्रॉपर नहीं होगी और काफ़ी सारी बीमारियां आने के चांसेस रहते हैं। और ऐसे समय दवाइयाँ दे के भी फ़ायदा नहीं है। तो हमें फोकस यह करना है कि एक दिन के चूज़ों को मैं प्रॉपर Brooding किस तरह कर पाऊँगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात बात होती है Brooding की के लिए जगह देने की। तो आप यह ध्यान रखें कि आपके पास अगर सौ चूज़े चूज़े है तो उनके लिए Brooding स्पेस आपको कम से कम दस फीट का सर्कल बना के देना ज़रूरी है। यह जगह थोड़ी कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन एक एवरेज देखा जाए तो आप सर्कल ऐसा बनाए कि उसके अंदर की जो लेंथ है, इसे डायमीटर बोलेंगे हम, वह दस फीट की होनी ज़रूरी है। तो ऐसा सर्कल बना के उसमें आप सौ चूजे छोड़ सकते हैं और वहाँ पे प्रॉपर Brooding कर सकते हैं। तीसरी ज़रूरी बात यह है कि एक दिन के चूज़ों को हमको देखना है कि नीचे Litter जो है वह पहले दिन हमें नहीं रखना है। पहले दिन तो हम चूजे जो है पेपर के ऊपर रखते हैं क्योंकि उनके पैर जो होते हैं नाजुक होते हैं। लेकिन दूसरे दिन से हमें ध्यान रखना है कि जहाँ पर Brooding हो रही है वहाँ पर हमने Litter मटेरियल डाला है क्या, और Litter जो है ज़्यादातर प्रिफरेबली हम राइस हस्क यूज़ करते हैं और इसकी जगह पे आप अलग अलग भूसा जो है वह यूज़ कर सकते हैं, जिसमें लकड़ी का भूसा है या अलग भूसा है, यह यूज़ कर सकते हैं। यह ध्यान रखना है आपको कि वह चूजे जो है उनके पैरों को वह चुभना नहीं चाहिए। तो ये छोटी छोटी बातें अगर हम ध्यान रखते हैं तो डे ओल्ड चिक्स है, Brooding के समय में उनकी मॉर्टेलिटी हम बहुत बड़े पैमाने पे रोक सकते हैं। उसके बाद बात आती है फीडर और ड्रिंकर की। आप सभी को पता है Brooding करते समय उनके लिए चिक फीडर, चिक ड्रिंकर यह दोनों हमारे पास अवेलेबल होने हैं। तो उसकी हाइट भी हमें देखनी है कि स्टैंड रखते समय हमें यह देखना है कि स्टैंड किस तरह दोनों साइड से हम स्टैंड रख सकते हैं। तो हाइट मेंटेन करके हमें फीडर और ड्रिंकर रखना है ताकि हमारे जो चूजे हैं उनको ईजीली पानी मिल सके और ईजीली फीड भी मिल सके। तो Brooding करते समय इन बातों का ध्यान रखिए और अपना देसी मुर्गी पालन सक्सेसफुल कीजिए। धन्यवाद।